नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल अंजलि न्यूज़ कॉर्नर में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। कबूल हो गई हर दुआ हमारी, मिल जो गई हमें चाहत तुम्हारी। अब नहीं चाहत है दिल में हमारे कुछ, जब से मिल गई है मोहब्बत तुम्हारी। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सपने तभी सच होते हैं जब हम सपने देखना शुरू करते हैं। कड़ी मेहनत और दृढ़ आत्मविश्वास असफलता नाम की बीमारी को हराने की सबसे अच्छी दवा है। ये आपको एक सफल इंसान बनाती है। कोई भी नाकामयाबी मुझ पे हावी नहीं हो सकती जब तक मेरा कामयाबी पाने का इरादा मजबूत है। आप इतने काबिल बनो कि जब आप खड़े हो तो हर कोई आपके लिए खड़ा हो जाए। समय और जिंदगी संसार के दो सबसे बड़े टीचर हैं। जिंदगी हमें समय का सही उपयोग करना सिखाती है, जबकि समय हमें जिंदगी जीने का तरीका बताती है। जब आप बिजी होते हैं तो सब कुछ आसान होता है, लेकिन जब आप आलसी हो जाते हैं तो सब कुछ आसान नहीं रहता। सबसे श्रेष्ठ व्यक्ति तो वो नहीं है जिन्होंने अवसरों का इंतजार किया, बल्कि वे हैं जिन्होंने अवसरों को अपनाया और उनको जीता। जल्दी मिलने वाली चीजें ज्यादा दिन तक नहीं चलती और जो चीजें ज्यादा दिन तक चलती हैं वो जल्दी नहीं मिलती। अच्छे दोस्त और अच्छे संस्कार आपको वहां ले जाएंगे जहां आपको पैसा कभी नहीं लेके जा सकता। दुनिया की हर चीज ठोकर लगने से टूट जाती है, एक कामयाबी ही है जो ठोकर खाकर मिलती है।
शुरुआत में मैं आपको बता दूं कि भाग्यशाली जो रंग है वो रहने वाला है आज का लाल रंग, और जो लकी नंबर है वो आज के लिए आपका नंबर सिक्स यानी कि छः बन रहा है। आज जो है वक्त के साथ बदलना आपको सीखना होगा। खुद के अंदर फ्लेक्सिबिलिटी, लचीलापन लाने की ज़रा कोशिश कीजिए। जितनी आसानी से आप बातों को अपनाने की कोशिश करेंगे उतना ही आसान आपका सफ़र रहने वाला है। वक्त और हालात के साथ आपको समझौता करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन किस परिस्थिति में झुकना है और किस परिस्थिति में अपने निश्चय पर डटे रहना है, इस बात का ज़रा सोच समझकर आपको फैसला करना होगा आज के दिन।
आज कोई करीबी दोस्त आपको अपना राज बताने वाला है। आपको उसकी बातें बहुत ध्यान से सुनकर ही सलाह और सहानुभूति देनी है। अपने सभी कार्य रचनात्मक तरीके से कीजिएगा। फिलहाल तो आप ताकतवर तरीके से कार्य कर रहे हैं और इसका प्रभाव आपके आसपास के सब लोगों पर भी पड़ेगा। इसलिए आपको ज़रा सोच समझकर ही कुछ बोलना और कहना चाहिए, वही आपके लिए ठीक साबित होने वाला है। समय अनुकूल है जो आपको आशावादी बनाकर रखेगा और किसी सफलता का जरिया भी बनाएगा। घर परिवार के रखरखाव की व्यवस्था संतोषजनक रहेगी। फ्रेंड्स के साथ भी आप काफ़ी मौज मस्ती में समय बिताने वाले हैं और ये समय यादगार रहेगा। इस बात का ध्यान रखना है कि कहीं आपका कोई कमज़ोर पहलू उजागर ना हो जाए। आज बच्चों की संगति से रिलेटेड शिकायतें आ सकती हैं, इसलिए उनकी गतिविधियों पर कड़ी नज़र रखिएगा। भाई और बहन के स्वास्थ्य को लेकर थोड़ी बहुत चिंताएं आपको जो है आज के दिन सता सकती है। परिवार के साथ हो रही तकरार दूर होने लगेगी। पैसों से रिलेटेड तकलीफें भी दूर हो सकती हैं। आज जो है आपके ऊपर जो दबाव बना हुआ था वो मिटने लगेगा और आपसे संबंधों में काफ़ी अच्छी चीज़ें देखने को मिल सकती है। खुद के लिए लक्ष्य तय करते समय अपने विचार और अपनी क्षमता को ज़रा ध्यान में रखिएगा। आज आप अपनी पर्सनल बातें किसी से शेयर मत कीजिएगा। किसी व्यक्ति पर ज़्यादा भरोसा करना नुकसान हो सकता है। खरीदारी और मनोरंजन से रिलेटेड कार्यों में खर्चे की अधिकता भी बनी रह सकती है। इसके बाद अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं बिजनेस और करियर के। व्यवसाय में गतिविधियों में कुछ अनुकूलता आएगी, लेकिन कुछ नई जिम्मेदारियां आज आपके ऊपर आ सकती है। अगर आप इन्हें निभाने में सक्षम रहते हैं तो भविष्य में कारोबार से रिलेटेड बहुत सारे नए नए रास्ते खुल सकते हैं आपके लिए। कोई ऑफिशियल यात्रा भी करनी पड़ सकती है आपको। आज विदेश में काम करने वाले लोगों को काम की जगह बढ़ोतरी मिलेगी और बड़ा आर्थिक फायदा भी देखने को उनको मिल सकता है। व्यवसाय में तरक्की का उचित अवसर भी मिलने वाला है। कारोबारी और नौकरी पेशा लोगों के लिए समय बहुत ही बढ़िया कहा जा रहा है। मेहनत के बेहतरीन नतीजे मिलेंगे। अगर आप कंप्यूटर, मीडिया, साहित्य इन सब क्षेत्रों से जुड़े हुए हैं तो बहुत ही मन के अकॉर्डिंगली परिणाम देखने को मिलेंगे। काम से संबंधित नया नजरिया प्राप्त होने की वजह से काम से रिलेटेड तकलीफों को दूर करने के लिए आप सक्षम रहेंगे। साथ ही में आज आपका जो ध्यान है भटने की संभावना भी नजर आ रही है। हालांकि आपका कार्य जमा होता जा रहा है, लेकिन आपका ध्यान अनुत्पादक गतिविधियों में लिप्त रहेगा। फिर भी आपको आराम करने का अवसर नहीं मिल पाएगा, क्योंकि जागरूकता और चिंता हमेशा आपके मन पर हावी रहेगी और आपका कार्य अभी अधूरा है।
आपका लंबित कार्य जमा होता रहेगा, जो कि आपकी कार्यप्रणाली की दिनचर्या पर एक दीर्घकालिक प्रभाव डालेगा। यानी अगर आप मेहनत पर मेहनत करेंगे तो जल्दी ही आपको उसका प्रभाव देखने के लिए मिलेगा, जो कि लंबे समय तक रहने वाला है। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं लव लाइफ के बारे में। लव लाइफ कहती है कि रिलेशनशिप के लिए आज का दिन बेहतरीन साबित होने वाला है। साथ ही में आज विपरीत लिंगी मित्र के प्रति आकर्षण बढ़ता नजर आएगा, जिससे लक्ष्य के आप हटते नजर आएंगे। आप लक्ष्य से भटक भी सकते हैं इस चीज़ से, तो ज़रा आपको बैलेंस बनाकर रखना चाहिए। रोमांस के साथ आपको अपने व्यक्तिगत कार्यों पर भी फोकस करना है, बहुत ज़रूरी है। विवाह से रिलेटेड लिया गया फैसला आपके और आपके परिवार वालों के लिए योग्य रहेगा, ठीक रहेगा। पारिवारिक जो वातावरण है वो सुखद और खुशनुमा बना रहेगा। जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर थोड़ी बहुत चिंता आपको जो है वो सता सकती है। ये समय अपने परिवार पर विशेष ध्यान देने के लिए भी उत्तम है। बच्चों की गतिविधियों की वजह से आप पूरे दिन बिजी रहेंगे। आप ऐसे समारोह में भाग ले सकते हैं जिसमें आपका बच्चा गायन प्रतियोगिता का खेल में भाग ले रहा हो। आप अपने माता-पिता के घर पर जाने की योजना भी बना सकते हैं। अगर वे कहीं दूर रहते हैं, आपके नज़दीकी रिश्तेदार आपकी लघु लेकिन विचारशील प्रयासों की सराहना भी करेंगे, यानी कि आपकी प्रशंसा की जाएगी। आज आप दोनों मिलकर बहुत कुछ कर सकते हैं। इसी के साथ ही आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं आज के स्वास्थ्य के बारे में। तो स्वास्थ्य कहता है कि स्वास्थ्य तो ठीक रहेगा ही रहेगा, लेकिन महिलाएं ज़रा स्वास्थ्य को लेकर परेशान हो सकती हैं, तो ध्यान रखिएगा। बुजुर्गों को चिंता के कारण सेहत से रिलेटेड तकलीफ हो सकती है। तनाव और डिप्रेशन जैसी स्थितियां भी बनती नजर आने वाली है। अपनी परेशानियों को किसी शुभ चिंतक अथवा नज़दीकी व्यक्ति के साथ साझा करें, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। बाकी जो है वो सेहत ठीक रहेगी। खान पीन पीने की जो चीज़ें हैं उस पर ज़रा फोकस करें तो बहुत कुछ अच्छा हो सकता है। साथ ही में सितारे ये भी कहते हैं कि शाम का समय आपके लिए चुनौती भरा रहेगा, लेकिन आध्यात्मिक प्रकार की एक्सरसाइज जैसे योगा, ध्यान और ताई ची आदि सब चीज़ों से आप अपनी अच्छी सेहत से रास्ते जो हैं उसमें जो आने वाली बाधाएं हैं उनको दूर कर सकते हैं। अगर कोई तकलीफ बढ़ती दिखाई दे रही है तो उसके प्रति लापरवाह ना हो, फ़ौरन डॉक्टर की मदद लें और उनसे कहें कि आपको कोई हल्की दवा दे दे। बस आप अपना खाना पीना ठीक रखिए, बाकी सब कुछ जो है वो ठीक होता नजर आएगा। इसी के साथ ही अंत में अब बात कर लेते हैं आज के जो है विशेष उपाय के बारे में। तो विशेष उपाय जो है आज आपके लिए कहता है कि आज आपको जो है शिव जी को बेसन का लड्डू का भोग जो है वो ज़रूर लगाना चाहिए।
आ, इसके साथ ही आपको जो है भगवान विष्णु की प्रतिमा को स्थापित करके आपको उनकी विधि विधान के अनुसार जो है आप पूजा करें तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे जो है नतीजे आपको देखने को मिल सकते हैं। साथ में अगर आज आप जो है दान पुण्य करते हैं तो वो भी बढ़िया रहेगा और दान पुण्य हमेशा गुप्त तरीके से कीजिएगा और हाँ, कुत्तों को रोटी खिलाना मत भूलिएगा। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा प्लीज़। धन्यवाद।